Hi everyone, welcome back to my channel. I am Sheetal from Knowledge Kids Corner triple two. और गाइस कैसे हो आप सब? आई होप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। आज की जो वीडियो का सजेशन मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे दिया था और लास्ट की कुछ वीडियो में दिया था, तो मेरे को लगा ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए और सभी के लिए हेल्पफुल है। तो आप वीडियोस का जो टॉपिक है वो मुझे सजेस्ट करते हैं, उसके लिए थैंक यू सो मच। और आज की वीडियो में एज अ थंबनेल आप समझ गए होंगे कि अब मैं बात करूंगी कि क्या हमें स्कूल में बच्चों को डायपर अलाउ करना चाहिए। सेकेंड, क्या हमें स्कूल में जो Pottytrained बच्चे ही लेने चाहिए। थर्ड, कि हमें तो स्कूल में जब बच्चों का डायपर छुड़ाया जाता है तो पेरेंट्स को किस तरीके से हमें गाइड करना होता है और हम किस तरीके से केयर टेकर को सजेस्ट करें कि बच्चा जो है डायपर जल्दी से जल्दी छोड़ दे। तो कुछ बातें, कुछ टिप्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बताना चाहती हूँ, मैं हूँ शीतल और इस चैनल पर आपको बच्चों के रिगार्डिंग आप काम कैसे करें, डे बोर्डिंग कैसे खोलें, अपना स्कूल प्ले स्कूल घर से और इनिशियल लेवल पे लो बजट में कैसे स्टार्ट करें, तो उस पर मैं काफ़ी वीडियोस ला चुकी हूँ। तो आप मेरा प्लेलिस्ट सेक्शन जरूर चेक करें और मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी ज़रूर चेक कर लें ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। अगर फिर भी आपका कोई डाउट है कि आपको कोई वीडियो सर्च आउट करने में प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं और मैं आपको वीडियो जो लिंक है पर्टिकुलर वो सेंड कर दूंगी। और कोई प्लेलिस्ट का लिंक भी चाहते हैं तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में। तो आज सबसे पहले मैं बताना चाहती हूँ कि क्या हमें स्कूल में जो डायपर है बच्चों को अलाउ करना चाहिए। तो मेरी तरफ से जो है बिग नो है, मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगी कि आप जो है स्कूल में अलाउ करें। आप डायपर हम बच्चों का किस तरीके से छुड़ाएं, इस पर बात करने से पहले मैं बताना चाहती हूँ कि ये कोई कंपलसरी नहीं है कि आपको जो है स्कूल में ही डायपर छुड़ाने हैं। कई प्ले स्कूल्स में, क्योंकि मेरे को इन्फॉर्मेशन आपको सारी देनी होती है तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि कई प्ले स्कूल जो होते हैं वो कंपलसरी अपने रूल्स में लिख देते हैं कि जो बच्चा है वो Pottytrained होना चाहिए। मीन्स वो अनट्रेंड बच्चों को स्कूल में एडमिशन नहीं लेते, चाहे वो ढाई तीन साल का बच्चा है, चाहे वो कोई भी एज का बच्चा है, मतलब Pottytrained होता है। तो इस पर जो जॉब होती है वो फिर पेरेंट्स की आ जाते हैं, वो पेरेंट घर से ही उनको ट्रेन करके स्कूल में भेजे, क्योंकि जो Pottytrained होता है एक बिग माइलस्टोन होता है पेरेंट्स का और स्कूल के लिए उनको छुड़वाना। तो अगर आप Pottytrained बच्चे नहीं लेते तो ये डिसीजन मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ती हूँ कि अगर आप Pottytrained बच्चे लेना चाहते हैं या अनट्रेंड बच्चे लेना चाहते हैं। तो एक बात और मैं कहना चाहूँगी, क्योंकि जो प्ले स्कूल में है हम two to three playgroup की एज रखते हैं, राइट? और इस एज में जो होते हैं बच्चे यूजुअली जो होते हैं Pottytrained नहीं होते, क्योंकि जो Pottytrained घर पे मदर स्टार्ट करती हैं वो मोस्टली 2.5 या 2 के बाद ही रखती हैं। और अगर वो इस एज में playgroup पे हमें जो स्कूल में है बच्चे वो आएंगे स्कूल में, तो अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे ऊपर हो जाती है। तो टू टू थ्री एज में तो आपको ये सजेस्ट करूंगी कि आप स्कूल में किस तरीके से छुड़ाएं। हाँ, कई बार जो बच्चा होता है स्टार्टिंग में नहीं छोड़ता, क्योंकि जो बहुत चीज़ें होती हैं, तो अगर वो कुछ टाइम तक इनिशियल लेवल पे अगर आप अलाउ करते हैं तो आप कर सकते हैं।
और आगे मैं बात करूँगी किस तरीके से आपको छुड़ाना है तो फिर मैं आपको ये बता दूँ कि टू टू थ्री में जो होता है, आपको डायपर जो है वो वो आपको स्कूल से ही ट्रेन करना पड़ेगा किस तरीके से जो बच्चों का छुड़ाएँ। तो अब बात करते हैं कि किस तरीके से आपको छुड़ाना है। तो आपने डिसीजन ले लिया है कि जो आप अनट्रेंड बच्चे भी लेंगे, क्योंकि प्ले स्कूल में क्या होता है, हमें एडमिशन की भी ज़रूरत होती है। हमारे पास जो बड़े स्कूल्स की तरह ये नहीं होता कि अप्रैल मंथ में एडमिशन आते हैं, पूरे साल एडमिशन आते हैं। तो अगर आप अपने स्कूल में ये फैसिलिटी रखेंगे तो आपके पास एडमिशन भी ज़्यादा आता है कि यहाँ पे पॉटी ट्रेन जो है बच्चों को किया जाता है। तो अब आप बात करते हैं किस तरीके से आप ये काम करेंगे। सबसे पहले बताना चाहती हूँ, फॉर एग्जांपल अगर बच्चा आपके पास न्यू न्यू आया है तो आते ही उसको कोई ट्रेनिंग हम नहीं दे सकते, क्योंकि पहले बच्चों को जो है एनवायरनमेंट फ्रेंडली हम चीज़ें करवाते हैं, किस तरीके से बच्चा पहले एडजस्ट हो जाए, एनवायरनमेंट में कैसे एडजस्ट होगा। तो उस पर वीडियो मैं ला चुकी हूँ कि पहले दिन या कुछ दिन आप बच्चों को किस तरीके से ट्रीट करेंगे। तो पहले जो है बच्चा स्कूल में सेट हो जाए, उसको प्लीजेंट एनवायरनमेंट लगे, वो टीचर से फ्रेंडली हो जाए, क्योंकि वो भी चीज़ को ट्रेन करने के लिए आपको बच्चों को पहले हर तरीके से सेटिस्फाई करना पड़ता है, हैप्पी रखना पड़ता है, क्योंकि आते ही जो है हम बच्चों को एकदम से नई चीज़ सिखाएंगे और जिससे बच्चा कई बार इरिटेट भी हो जाता है और स्कूल नहीं आने के लिए भी वो दिखाता है कि मुझे स्कूल जाने में कोई इंटरेस्ट भी नहीं है, क्योंकि पहले उसके लिए नया एनवायरनमेंट है और सेकंड आपके साथ ही साथ उसको जो है नई चीज़ें भी बहुत जल्दी जल्दी जो समटाइम उसके लिए इरिटेटिंग हो सकती है स्टार्टिंग में में। तो ऐसे स्टेज में आप क्या करेंगे, कुछ टाइम तक जो है या तो आप डायपर अलाउ कर सकते हैं या फिर आप नहीं करना चाहते, अगर आपका मन नहीं है कि आप डायपर स्कूल में बच्चों को बोलें पहनने के लिए, तो आप क्या कर सकते हैं, उनके साथ कैरी के लिए बोल सकते हैं कि आप टू टू थ्री डायपर जो है या फिर जो पैंटी है, शॉर्ट्स हैं, बच्चों के बैग में रख दीजिए, इन केस ऑफ इमरजेंसी हम यूज़ कर लेंगे। तो इनिशियल लेवल पे तो आप ऐसे कर सकते हैं। बच्चों को एडजस्ट होने में वन वीक और टू वीक्स कितने भी लग सकते हैं, क्योंकि वो बच्चों के ऊपर है किस तरीके से जो बच्चों का जो नेचर है कई बार बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होता है तो उसको थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो बच्चा एक बार सेट हो जाएगा तो उसके बाद आपको जो है केयर टेकर को ट्रेन करना है। तो केयर टेकर को आप ट्रेन करेंगे, वो कैसे करेंगे, वैसे तो केयर टेकर की जॉब है, उसे पता ही है सब चीज़ों का, बट एज अ ऑनर जो आपकी ड्यूटी है आप इस तरीके से उसे कहेंगे कि जब और बच्चे जाते हैं वॉशरूम में तो उसको भी उस टाइम ही बोला जाए कि आप वॉशरूम जाइए, ठीक है। तो बस उसको पता चलेगा कि यहाँ पे जो है वॉशरूम या टॉयलेट करते हैं। सेकंड है कि जब आप बच्चों का डायपर छुड़ा रहे होंगे तो उसको आपको साइन नोटिस करने हैं कि बच्चा कितनी बार जो है पॉटी या सुसु जाता है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, जो स्टार्टिंग में जब बच्चे का छुड़ाते हैं तो हम डायपर नहीं पहनाते हैं, उसमें बच्चों को हम सिंपल पैंटी जैसे नॉर्मल है वो ऐसे बच्चों को पहना के रखते हैं, ताकि जो है केयर टेकर ये ऑब्जर्व कर सके कि कितनी बार जो है आपके स्कूल में बच्चा जो है वो टॉयलेट के लिए जाता है, मीन्स उसको पॉटी या सुसु कितनी बार आता है। कई बार हमें नोटिस करना, कई बार बच्चा होता है जो स्कूल टाइमिंग पॉटी करता ही नहीं है, कई बार जो बच्चे होते हैं वो टू या थ्री टाइम्स भी कर लेते हैं, और कई बार जो वॉशरूम है यानी जो सुसु है बच्चे फोर टाइम भी चले जाते हैं। तो ये ऑब्जर्वेशन करने के लिए ये ज़रूरी है कि बच्चे का डायपर हटा हो, तो ये केयर टेकर को ऑब्जर्व करना होता है।
जब केयर टेकर ने ये ऑब्जर्व कर लिया कि कब बच्चा जाता है तो उसको कुछ देर पहले वॉशरूम में लेके जाया जाए और बच्चों को बैठने के लिए कहा जाए कि यहाँ पे करना है। इस टाइम बच्चा थोड़ा सा इरिटेट होगा, बच्चा मना करेगा, लेकिन आपको बच्चों को इंस्पायर करना है कि देखिए और बच्चे भी जा रहे हैं, अब आपकी टर्न है, तो इस तरीके से बच्चा जाएगा। तो बच्चा जो है कई बार जो है घबरा भी जाता है क्योंकि उसके लिए एक न्यू प्लेस होता है, उसकी चीज़ें अब ये जो यूजुअली वो जो डायपर में करता है अब उसको जो है सीट पर करनी है, तो बच्चा कई बार इरिटेशन और ये सब साइन शो करता है स्टार्टिंग में, but it's quite normal. Care taker को या आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। बच्चा स्टार्टिंग में ऐसे करता है, लेकिन बच्चों को इंक्रीज करने के लिए आप वन टाइम अगर वो वॉशरूम में भी गया है तो उसको इंस्पायर कीजिए, उसकी स्माइली बना सकते हैं और क्लैपिंग करवा सकते हैं, देखिए वॉशरूम में जाते हैं और आपको लग रहा है कि बच्चा अब सेम डे और किसी टाइम भी जाता है तो उसको दोबारा लेके जाइए और वहाँ पे कराइए, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि जब बच्चा टू या थ्री टाइम्स जाता है और उस टाइम वॉशरूम में करेगा ही नहीं, वो ज़रूर करेगा। अगर थ्री टाइम नहीं है तो टू टाइम या वन टाइम तो ज़रूर करेगा। तो ऐसे में बच्चों को अप्रिशिएट कीजिए। तो यही प्रोसेस जो है आप डेली बच्चों को आप करवाएंगे और जब बच्चों को आपको पैटर्न पता चल जाएगा तो इस तरीके से आप बार बार उसे करवाएंगे और बार बार जो है टॉयलेट में लेके जाना पड़ेगा। हाँ, ये थोड़ी टफ जॉब होती है क्योंकि स्कूल में जो है हमारे पास बहुत सारे बच्चे होते हैं, लेकिन जो स्कूल में है छोटे बच्चों की यही ड्यूटी होती है केयर टेकर की कि इस चीज़ का वो ध्यान रखे। तो जैसा कि मैंने बताया कि Pottytrained करना एक माइलस्टोन होता है एक मदर्स के लिए भी और स्कूल में भी, तो ये चीज़ें तो है आपको प्रोसेस में लाना ही होगा। तो इस प्रोसेस में जो है कई बार वन वीक लग जाता है, टू वीक लग जाता है और कई बार थ्री या फोर डे में ही बच्चा सीख जाता है। जी हाँ, थ्री फोर डे में ही बच्चा सीख जाता है। और जब बच्चा ये सीख रहा है, जैसा कि मैं बताती हूँ, इनिशिएट भी दिखा रहा है, टॉयलेट में भी जा रहा है, वन टाइम भी अगर सुसु या पॉटी जो है टॉयलेट में करता है तो उनको उनको एनकरेज कीजिए गाइस, क्योंकि एनकरेज से जो है हर कोई मोटिवेट होता है और उसको पता चलेगा कि इसकी राइट जगह कहाँ है। हमें जो है डायपर में नहीं करना है, इसकी राइट जगह टॉयलेट में है। तो इस तरीके से बच्चों की साइकोलॉजी जो है वो सेट हो जाती है कि हमें इस तरीके से स्कूल में जो रूल्स हैं वो यहाँ करते हैं। जब कोई बच्चा जाता है वॉशरूम करता है तो उसे दिखाना चाहिए, देखिए बच्चा वहाँ जा रहा है, ठीक है, और बाहर आके उसे हैंड वॉश है प्रॉपरली करवाइए। और हैंड वॉश की एक क्वालिटी भी होती है, कई बार बच्चों को जब पानी से खेलना बहुत पसंद होता है और पानी से जब बच्चा यूजुअली करे, कई बार बच्चा उसे उसे लगता है कि हैंड वॉश करते हैं जब हम टॉयलेट जाते हैं, तो कई बार बच्चों को लगता है कि पानी का खेलने का मौका मिलेगा। जी हाँ, जो छोटे बच्चों की साइकोलॉजी होती है वो ऐसे ही होती है। तो कई बार बच्चा उसको लगता है कि हमें वहाँ पे जाना चाहिए, टॉयलेट को यूज़ करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आप यूज़ करेंगे और केयर टेकर को गाइड करेंगे, उसकी जॉब इस तरीके से उसको करना है। इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है और कई बार क्या होता है, इसका एक बेनिफिट होता है जो प्ले स्कूल में होता है कि हमारे पास और बच्चे भी होते हैं उनको इंस्पायर करने के लिए, जो हमारे पास न्यू एडमिशन के लिए आते हैं, जिनको Pottytrained करना होता है। और कई बार क्या होता है जो एक साथ ही जो है न्यू एडमिशन के लोग आ जाते हैं।
और कई बार आप नोट डाउन करेंगे कि आपके पास काफ़ी स्टूडेंट्स होते हैं जिनको आप ट्रेन करना है तो आप एक साथ भी ट्रेन उन्हें कर सकते हैं। तो उन्हें एक तरह से जो है कंपैरिजन और कंपटीशन आता है कि हमें जाना है तो मेरी तारीफ़ होएगी। तो कई बार जो है एक हेल्दी जो एनवायरनमेंट बन जाता है स्कूल में और आप इस तरीके से जो है बच्चों के स्कूल में छुड़वा सकते हैं। तो आपका डाउट क्लियर हो गया जिन्होंने मैं ये लिखा था कि डायपर हम स्कूल में अलाउ करें तो मैंने आपको सारी चीज़ें बताई आप किस तरीके से करेंगे और कैसे केयर टेकर को आप गाइड करेंगे। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, इसमें पेरेंट्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल रहता है, क्योंकि जब भी आप कोई चीज़ छुड़वा रहे हैं तो आप वेरी जिस दिन से भी आप छुड़ाएँगे तब आप पेरेंट्स से ये गाइड करेंगे या एक दिन पहले करेंगे, हम कल से बच्चे की ट्रेनिंग शुरू करेंगे। तो ट्रेनिंग शुरू करेंगे जब आप तो पेरेंट्स को कहेंगे आप भी घर पर जो है डायपर नहीं पहनाएँगे। जी हाँ, जो पेरेंट जो है गलती कर देते हैं और जो आपके सारे एफर्ट्स है, जो आपकी जो कोशिश है जो स्कूल में कर रहे होते हैं वो सारी बेकार भी हो सकती है। तो कई बार क्या होता है, हम स्कूल में तो डायपर छुड़ा रहे हैं और घर जाके जो पेरेंट्स हैं वो डायपर पहना देते हैं, तो बच्चे को क्या लगता है एक तरह से स्कूल में उसके साथ बहुत गलत हो रहा है, क्योंकि घर में तो मम्मा पापा पहना देते हैं उन्हें, तो ये चीज़ें गलत हैं। तो उनको गाइड करें कि आप भी प्लीज़ इसी तरीके से ट्रेन करें, घर पे उसे नहीं पहनाएं, आप भी ऑब्जर्व करें, जैसे मैंने बताया केयर टेकर ऑब्जर्व करेगी और बार बार उसे वॉशरूम में लेके जाए, तो दोनों जगह जो है सेम चीज़ें चलेंगी तो वो जल्दी सीखेगा। येस गाइस, क्योंकि बच्चे को पेरेंट्स भी चाहते हैं उनका बच्चा ट्रेन हो, टाइम से हो और Pottytrained बता दे, तो इससे बढ़िया बात क्या होती है। तो अगर पेरेंट्स भी इक्वली सपोर्ट करेंगे, जो उन्हें करना भी चाहिए, क्योंकि देखिए तीन घंटे बच्चा स्कूल में रहता है और पूरे दिन तो वो घर पे ही रहता है। कई बच्चे जो होते हैं वो घर जाकर करते हैं, तो इस तरीके से जो मदर्स को तो ये चीज़ें पता होती है, क्योंकि उन्हें पता होता है बच्चा उनका कब करता है। लेकिन अगर कई बार ऐसा होता है जो घर पर बच्चा डायपर ही पहने रखेगा तो मदर कैसे ऑब्जर्व करेगी। तो इस तरीके से आप मदर्स को भी गाइड करेंगे और कहेंगे कि आप इस तरीके से बच्चों को ऑब्जर्वेशन देखें और जो है वॉशरूम में कराएं और करने के बाद जो है बच्चों को रिवॉर्ड करें। इस इस प्रोसेस में कई बार ऐसा होगा कि बच्चा जो है कई बार तो है वॉशरूम में करेगा, कई बार वो क्लास में कर देगा, तो बी रेडी केयर टेकर को और आपको इस चीज़ के लिए रेडी होना पड़ेगा, क्योंकि प्ले स्कूल में ये सब चीज़ें तो होती ही हैं। तो इसमें बच्चों को ज़्यादा जो है शेम फील मत कराइए, ज़्यादा उसे डांटिए मत या ऐसा कुछ नहीं एक्शन लेंगे, लेकिन नेक्स्ट टाइम उसको और अच्छे से आप गाइड करेंगे जो आपने पहले गाइड किया। तो कई बार होता है बच्चा, कई बार कोई बीमार होता है या फिर कई बार इस प्रोसेस में महीना भी लग जाता है, बच्चा कई बार जुकाम या सर्दी ऐसा होता है तो उसमें चीज़ें वो नहीं बताना चाहता या नहीं बता पाता, तो इस इस सिचुएशन में जो है बच्चा जो है स्कूल में कहीं भी कर देता है। तो इसके लिए आप रेडी रहेंगे कि बच्चे को आ, के साथ ये सब चीज़ें होती हैं, लेकिन आप क्वाइट नॉर्मल है या फिर आप एक काम कर सकते हैं, जब भी बच्चे की ऐसी कोई तबीयत ख़राब है, आपको लग रहा है या पेरेंट्स को भी ये लग रहा है, तो उस सिचुएशन में आप डायपर कह सकते हैं टू या थ्री डे के लिए।
तो इस तरीके से जो है आप जो है स्कूल में डायपर छुड़वाएँगे बच्चों का, केयर टेकर को आप सजेस्ट करेंगे, पेरेंट्स को सजेस्ट करेंगे। अगर कोई आपका डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट मैं आपको कुछ चीज़ बताना चाहती हूँ जो पर्सनल एक्सपीरियंस पे मैंने जो फेस करी है कि कई बार जो होती है केयर टेकर इस चीज़ को बड़ा अनोइंग करती है, बड़ा इरिटेट वो भी हो जाती हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कई बच्चे जो एक साथ मैसी कर देते हैं, उनको क्लीन अप करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है। बट आप एट द टाइम ऑफ जब उनका अपॉइंटमेंट लेंगे, आप उनका इंटरव्यू लेंगे, तो ये सारी बातों को आप क्लियर करके चलेंगे कि आपको इस तरीके से जो है बच्चों को, तो इस तरीके से जो है बच्चों को ट्रेन करना है। ये सब बातें आप at the time of interview करके रखेंगे कि किस तरीके से आपको काम करना है, ताकि उन्हें भी एक, एक ट्रांसपेरेंसी रहेगी कि मैम एकदम से तो ये सब चीज़ें हमें, क्योंकि ये सब पॉटी ट्रेन होता है, बच्चों की सुसु पॉटी जो होता है वो हर कोई नहीं कर पाता। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप at the time of interview उसे सब तरीके से ये चीज़ें बताएँ कि आपके जो वर्क है वो इस तरीके से रहेगा। इसमें आपको बताना चाहती हूँ, कई बार ऐसा होता है कि कई बार पेरेंट्स जो है बच्चों को लेने स्कूल में आते हैं और उस टाइम बच्चे ने पॉटी करी होती है। अब इस चीज़ का जो होता है केयर टेकर को पता होता है कि नहीं होता, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान दें कि जो बच्चे आप सिखा रहे हैं या फिर जो पॉटी जल्दी कर देते हैं तो आप क्लीननेस बच्चों को दें, या फिर आपको ऐसा पता चलता है तो आपको क्लीन करके बच्चों को देना है। तो इस तो कई बार ऐसा हो जाता है कि केयर टेकर को लगता है कि अब तो छुट्टी का टाइम है, पेरेंट्स उसको लेने ही आ गया, बट ऐसी सिचुएशन में जब घर जाके जो है पेरेंट्स अपने बच्चे को देखता है और ऐसा मैसी देखता है तो बिल्कुल भी आपका स्कूल का इंप्रेशन अच्छा नहीं जाएगा। तो मैं आपको ये पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ और जो आसपास के स्कूल्स होते हैं हमारे, उनका जो रिव्यू मैंने आ, सुना है तो उस तरीके से आपको गाइड कर रही हूँ। कई बार जो है केयर टेकर इस चीज़ को क्या देते हैं कि मैम उस चीज़ को हमने देखा नहीं है, तो कई बार ऐसा हो जाता है। लेकिन कई बार बाय मिस्टेक ऐसा होता है तो ये मिस्टेक से तो फिर हम कुछ कर नहीं सकते। केयर टेकर की ड्यूटी है कि बच्चों को चेक करे कि बच्चा जैसे क्लीन स्कूल में आया है, आपको क्लीन ही हैंड ओवर जो है पेरेंट्स को करना है। तो जितनी आप हाइजीन मेंटेन रखेंगे अपने स्कूल में, पेरेंट्स को यही चीज़ें पसंद आती है। पेरेंट्स जो है हाइजीन जो स्कूल है वो ज़्यादा लाइक करते हैं। और अगर आप सक्सेसफुल हो गए बच्चों की पॉटी ट्रेन करवाने में जो केयर टेकर है, तो यकीन मानिए आपके स्कूल में जो एडमिशन ग्रोथ भी है वो ज़्यादा होती है। क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि कई स्कूलों में वो कहते हैं कि पॉटी ट्रेन ही बच्चे लेंगे, तो ये जो जॉब है वो मदर्स की हो जाती है। लेकिन अगर आप इस फैसिलिटी को स्कूल में अपने ऐड करेंगे तो उन्हें लगेगा कि हमारे जो यहाँ पे स्कूल में ये फैसिलिटी है और हम अपने बच्चे का एडमिशन जो है आपके स्कूल में कराएँ, क्योंकि आपके स्कूल में ये सब ट्रेनिंग दी जाती है। तो अगर आपको इसको ट्रेनिंग देने में कोई भी डाउट आ रहा है, कोई भी क्वेश्चन है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर या मेरी ईमेल आईडी भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसी लगी गाइस और वीडियो कितनी हेल्पफुल रही, अगर जरा सी भी हेल्पफुल रही है, कुछ पॉइंट्स आपको अच्छे लगे हैं तो वो मुझे ज़रूर अपना शेयर फीडबैक करें और लाइक करके ज़रूर जाना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है। तो आपके लिए ऐसे ही फ्यूचर में इंटरेस्टेड वीडियो मैं लाती रहूँ। तो आज के लिए इतना ही गाइस, मिलते हैं एक नई वीडियो नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, God bless you all.